सुशील सर, मैं आपके पास आ रहा हूँ। कई जगह हमने देखा दसवीं पास, पांचवी पास, लेकिन इंदौरियों ने मजबूर कर दिया दोनों पार्टियों को कि आप काबिल पढ़ा लिखा हमको कम से कम एक बीटेक है और एक पीएचडी, हमको पढ़ा लिखा उम्मीदवार चाहिए।
नहीं, इसमें तो कोई संदेह नहीं। देखिए, इंदौर एक ऐसा शहर है जिसकी तरफ पूरा भारत,
सर, आपने जैसे शुरुआत की मुझे वही दौर याद आ गया। ताली बजाइए एक बार सुशील सर के लिए। मुझे वही लगा जैसे मैं अभी भी वही सुन रहा हूँ। बोलिए सर।
पूरा भारत उस पर बहुत ही नज़दीकी निगाहें रखकर देख रहा है। देखिए, इंदौर के बारे में जगह जगह जहाँ भी मैं जाता हूँ ना, वो कहते हैं कि इंदौर शहर सबसे स्वच्छ शहर है और इसकी, इसका अनुकरण सभी करना चाहते हैं। लेकिन मुझे दुख होता है कई दफ़े कि जब इसको खाऊ गली का शहर भी कहा जाता है। एक ज़माना था जबकि इसको अहिल्या देवी नगर, नगर कहा जाता था, सी के नायडू का शहर कहा जाता था, मुश्ताक अली साहब का शहर कहा जाता था। लेकिन साथ ही मैं ये भी सोचता हूँ कि खेलकूद के बारे में जो कुछ होना चाहिए। देखिए, मैं खेल से जुड़ा हूँ, मैं खेलकूद की बात करूँगा। आज भी ये शहर एक अच्छे स्टेडियम के लिए तरस रहा है। आज भी इस शहर के बड़े-बड़े जो क्रिकेटर्स हैं ना, जो हम बात करते हैं कि पुरानी पर, परंपराओं को हमें जीवित रखना है, तो हम देखते हैं कर्नल सी के नायडू साहब का मकान बिक गया, उनकी जगह एक मल्टी स्टोरेज बिक गई, सी एस नायडू साहब का मकान चला गया, उनकी जगह एक मल्टी बन गई। तो हम अपनी प्रतिभाओं का जो हमें सहेज कर रखने की जो बात हो रही है वो भी हमें करना चाहिए, कोई भी जीते।
सुशील सर, बाहर लोग, बाहर के लोग हमारे यहाँ हिंदुस्तान में इलाज कराने आते हैं ये सोचकर कि यहाँ मेडिकल फैसिलिटीज सस्ती हैं, तो क्या यहाँ हिंदुस्तान में यहाँ लोग इलाज नहीं करा पा रहे, उस निजी इलाज को अफोर्ड नहीं कर पा रहे, ये गरीबी है, असमर्थता है, क्या है ये?
आयुष्मान योजना आयुष्मान योजना मेडिकल टूरिज्म का हब है इंदौर।
नहीं, देखिए, सबसे बड़ी बात है कि इलाज बहुत महंगा हो गया है और ये अच्छा है। अभी हम देख रहे थे, प्रधानमंत्री जी खुद कह रहे थे कि अब जो, जो बड़े बूढ़े हैं उनका इलाज वो खुद करने के लिए तैयार हैं। तो ये जो अब नए नए सिरे से उन्होंने घोषणा की है, इससे एक आशा तो बंधी है, इसमें कोई शंका की बात नहीं। देखिए, मैं किसी पार्टी से संबद्ध बात नहीं करूंगा, मैं तो ये देख रहा हूँ कि देश में हो क्या रहा है। अगर अच्छा परिदृश्य दिख रहा है, अगर हमको दिख रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो रहा है, सड़क, सड़कें बेहतर हो रही है, एयरपोर्ट्स बेहतर हो रहे हैं, इंडस्ट्रियल वातावरण बेहतर हो रहा है, तो उसकी प्रशंसा करूंगा। लेकिन जहाँ कमजोरी है वो भी बताना हमारा कर्तव्य है।
वहां बिल्कुल आपको बोलना चाहिए, हर इंदौरी को बोलना चाहिए।
लेकिन ये बात ज़रूर है कि प्रधानमंत्री जी ने इस बात को माना है कि ये अब ये, ये देश में जो बड़े बूढ़ों के लिए अब इलाज मुफ्त होगा।
बहुत धन्यवाद करता हूं सर। जी जी जी।